राहु और केतु 12 अप्रैल 2022 से राशि परिवर्तन कर रहे हैं। यह विषय चारों ओर प्रमुख चर्चा का केंद्र बिंदु बना हुआ है। दोनों ही ग्रह जो छाया ग्रहों की श्रेणी में आते हैं, नवग्रही व्यवस्था को देखा जाए तो पांच ग्रह तारा ग्रह हैं, दो ग्रहों की स्थितियां दृश्यमान आधार पर चलती है जिसमें सूर्य और चंद्रमा है, तो राहु और केतु की स्थितियां छायावादिता के आधार के साथ में चलने वाली होती है। एक ग्रह मोक्षकारक स्थितियों को निर्मित करता है तो वहीं मोह जनित भय भी देता है और साथ ही साथ में आसक्ति और विरक्ति के खेल के साथ में जीवन को लेकर चलने वाला होता है। चमत्कृत तौर के ऊपर कई बार व्यक्ति को शीर्षस्थ स्थितियों की ओर भी पहुंचा देता है, तो कई बार मन इतना उचाट हो जाता है कि व्यक्ति जो कर रहा है उससे ही दूर होता चला जाता है। ये प्रभाव है केतु का। तो वहीं राहु अंतर चेतनाओं को बहुत गहराई से प्रभावित करने वाले हो जाते हैं। सबकॉन्शियस अप्रोच के साथ में किसी भी बात का आना, भले ही वो फियर हो या फिर पॉसिबिलिटी, वो सारी पोजीशंस राहु के साथ में जुड़कर सम्मुख निकल कर आने वाली होती है। इसे एक उदाहरण के तौर पर देखा जाए कि आप एक नौकरी पेशा जीवन में लंबे समय से चल रहे थे, कंफर्ट एस्टेब्लिश किया, अपने शहर से दूर जाकर अपने नाम को स्थापित किया, साथ ही साथ में फाइनेंशियल बेसिस के गेन भी वहां से देखे और वहीं से जो आशियाना बनाना था, कुछ सेविंग जो करनी थी, वो सब कुछ देखा। परंतु मन के भीतर ये आने लगता है कि हम यहाँ अकेले रह रहे हैं, परिवार कहीं और जगह रह रहा है। अब एक बार ये विचार करना चाहिए कि ये सब कुछ छोड़ा जाए, घर परिवार के साथ में जुड़ते हैं, वहीं कोई ना कोई कामकाज करेंगे जिनके साथ हम बड़े हुए हैं, उनका पूरा पूरा सपोर्टिव बेस साथ में रहने वाला होगा और इसी के साथ गृहस्थ पक्ष का सहयोग भी रहेगा। जीवन हंसी खुशी के साथ में बीतने के आधार ऐसे ही बनने वाले होंगे। और व्यक्ति आकस्मिक तौर पर नौकरी छोड़ने का निर्णय कुछ ही दिनों में ले लेता है। ये जो खेल चलता है केतु के द्वारा चतुर्थ भावस्थ आधार के साथ चलने वाला होता है। और राहु जब भी दशमस्थ आधार के साथ में होते हैं, छोटी छोटी संभावनाओं के जो बीजारोपण मन के भीतर होने चाहिए, नौकरी कर रहे हैं परंतु रिस्क कैलकुलेटिव बेस के साथ में बिजनेस की ओर जाना है, किसी व्यक्ति विशेष के साथ में पूंजी निवेश करना है, गृहस्थ पक्ष को मोटिवेट करना है कि वो किसी और कामकाज की ओर जाएं जिससे कि जीवन में बेहतरी निकलकर आती चली जाए। इनडायरेक्ट अप्रोच में हमारा सपोर्ट वहां पर रहे। दशम भावस्थ राहु ऐसे आधार को व्यक्ति के सम्मुख रखने वाले होते हैं। काल पुरुष की कुंडली के अनुसार चतुर्थ भाव जो हृदय भाव है उसके साथ में केतु 12 अप्रैल से जुड़ जाएंगे। पंचम भाव से निकलकर केतु की स्थितियां चतुर्थ भावस्थ आधार के साथ चलने वाली होगी और वहीं लाभ भाव से निकलकर राहु की स्थितियां यहां एक तरह से दशम भाव के साथ में चलने वाली होगी। तो मेष और तुला राशि स्थान में चलने वाले राहु और केतु की पोजीशन एक ही सम्यक आधार को दर्शाने वाली होती है कि इस समय के साथ में चलता हुआ व्यक्ति विशेष अपने जीवन में बहुत कुछ नएपन के सिरे भी खोजने वाला हो सकता है। आप ये भी देखिएगा कि जब भी राहु और केतु की चर्चा होती है, व्यक्ति भयाक्रांत आधार के साथ में होता है, सावधानी के साथ में चलने वाला होता है। मानो ऐसी सूचना मिल रही हो जो सिर्फ और सिर्फ व्यक्ति को अवेयर कर रही हो, पॉसिबिलिटीज को दर्शा ही नहीं रही हो। इसके उलट इस ग्रहीय व्यवस्था के जो माध्यम है, भावों के साथ में अलग परिणाम देने वाले होते हैं। राहु जब भी तृतीय, षष्ठ, दशम और एकादश के साथ में होते हैं, परिणामों की प्रवृत्तियां अलग तरीके से सम्मुख निकल कर आती है। और इसी चर्चा के साथ में आप ये भी देखिएगा कि हमने शनिदेव की स्थितियों को भी यहाँ कर्क राशि के जातकों के लिए दर्शाया है। ये समग्र चर्चा हम यहाँ राहु केतु परिवर्तन की कर्क राशि के जातकों के लिए लेकर उपस्थित हुए हैं। यहाँ आप देखेंगे कि 29 अप्रैल 2022 से 12 जुलाई 2022 और 17 जनवरी 2023 के बाद से शनिदेव की स्थितियां अष्टम भावस्थ आधार के साथ में चलने वाली होगी, अर्थात जो ढैया का आधार है वो गतिमान रहेगा। शनिदेव की तीसरी दृष्टि अपने नीचस्थ राशि स्थान पर रहेगी। व्यापार और अष्टम भाव के अधिपति कर्म भाव को देखने वाले होंगे, जहां राहु पहले से ही गतिमान आधार को लिए हुए होंगे। तो इसी वजह से शनिदेव की इस दृष्टि को भी यहाँ चर्चा के साथ में जोड़ने की पूरी पूरी आवश्यकताएं रहेंगी। हम प्रथमतया शुरुआत करते हैं राहु की इस स्थिति के साथ में। जो जीवन में प्रबंधन के आधार होते हैं उसमें कमी निकल कर आ सकती है। हल्के फुल्के तौर पर जो व्यक्ति अव्यवस्थित सिरों को अपने साथ में देखने की शुरुआत करता है वो एक बेस यहाँ से निकल कर आ सकता है। आप इस बात पर गौर कीजिएगा। परंतु उसी अव्यवस्थित सिरे के साथ में भी आपको नए रास्ते मिलने वाले हो सकते हैं। इस बात के साथ जुड़ने की पूरी पूरी आपको ज़रूरत है। यहाँ आप ये भी देखें कि आजीविका का कोई भी माध्यम आप विकसित करना चाह रहे थे, हाल ही के समय में आपको ये सबक बहुत अच्छे से मिला कि एक से दो इनकम सोर्सेस साथ में होने चाहिए। मन के भीतर ये बात बहुत गहराई से बैठ गई। लगातार हम ये प्रयास कर रहे थे कि कोई सिरा मिले। राहु की ये स्थितियां उसी सिरेबद्ध आधार को जीवन के भीतर संप्रेषित करने वाली हो जाती है। मंगल के राशि स्थान में चलायमान राहु की ये पोजीशन, यदि आप औषध विज्ञान संबंधी कामकाज के साथ में हस्तक्षेप रखते हैं, यदि आप केमिकल संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में प्रवर्तमान होना चाहते हैं, वहां पर यह बेस आपके साथ रहने वाला होगा। और आप ये भी देखते चले जाइएगा कि इस पोजीशन के साथ में चलते हुए राहु की ये जो स्थिति है आपके लिए नौकरी पेशा जीवन में भी दृढ़ता को लेकर आने वाली हो सकती है। स्पष्ट रूपेण हम यहां ये कहना चाहेंगे कि दृढ़ता का अर्थ एक ही है, आप जिस कार्य के साथ में हैं वहां और अधिक स्थिरता के साथ में चलने वाले रहे। आप प्रोबेशन को कंप्लीट करके कंफर्मेशन की ओर जाने की जो बेसिस होते हैं उसको जो आप देखने वाले होते हैं उसमें राहु का प्रभाव दशम भाव आधार के साथ में एक तीव्रता को देता है। यहां प्रोबेशन से कंफर्मेशन की अप्रोच एक तरह से सिंबॉलिक इंडिकेशन है कि आप जिस भी क्षेत्र के साथ में हैं वहां परिपक्वता जब निकल कर आती है तो राहु अपने प्रभाव को रखने वाले हो जाते हैं। ये एक प्रमुख ताकत यहां मौजूद रहने वाली। आप ये भी देखिएगा कि राहु की इस स्थिति के साथ में चलते हुए प्रमुख बात साथ में ये भी रहने वाली रहेगी कि इसी समय अंतराल के साथ में आप यदि किसी भी परिवर्तन की ओर जाना चाहते हैं, लंबे समय से कंफर्ट जोन के साथ में चल रहे थे, मन के भीतर एक घबराहट है कि खुद को प्रूव कैसे करेंगे, पुनः कहीं और किसी जगह जाते हैं तो यहाँ इतना कंफर्ट है, लोग जानते हैं और आराम से हमारे काम चलते चले जाते हैं, परंतु 10-15 वर्षों के साथ में भी कोई फाइनेंशियल गेन नहीं मिल पाया। अब भीतर से ये ताकत बाहर आने लगती है कि नहीं, चेंजेस की मैंडेट अप्रोच को अपने साथ अपनाकर चलना है और वहीं से आप अपनी पॉसिबिलिटीज के साथ में मेजर लेवल के चेंजेस देखते हैं। ये एक बेस यहां आपके साथ रहने वाला हो सकता है। इसी वजह से चेंजेस की पोजीशंस और पॉसिबिलिटीज आपके साथ में बहुत अच्छे से रहेंगी। पिता के साथ कामकाज में रिएक्टिव होने से आप पूर्णकालिक तौर के ऊपर बचने का प्रयास कीजिएगा और आप ये भी देखिएगा कि यहाँ आप जो भी शुरुआत अपने बूते करते हैं उसमें फाइनेंशियल बर्डन को मेजर बेसिस के ऊपर बढ़ाने से बचने का प्रयास जरूर करें। इसके पीछे वजह यह है कि राहु की जो दृष्टि है वो धन भाव पर भी रहेगी और ऋण भाव पर भी रहने वाली होगी। धन भाव के साथ में जब भी राहु की दृष्टि रहती है तो व्यक्ति खर्चों के साथ में बहुत ज्यादा गणनाओं में नहीं चल पाता। रुपया पैसा आया और रुपया पैसा खर्च कैसे करना है, ये दो ही माध्यम चलते हैं। रोटेशन के अलावा यहां संचय की प्रवृत्तियां दिमाग के भीतर इतने अच्छे से आ नहीं पाती, ये एक कंफ्यूजन रहता है। इसी वजह से हम यहां ऐसी लोभ की स्थितियों से या यूं समझ लीजिए कि फैसिनेशन की स्थितियों से दूर रहें जो सिर्फ और सिर्फ वस्तुओं के प्रति निकल कर आती है। पारिवारिक जनों के साथ में यहां आपकी जो एंग्जाइटी निकल कर आती है, छोटी छोटी बातों में फ्रस्ट्रेशन जो निकल कर आती है, उससे अब इस अंतराल में संभलने की जरूरत रहेगी। कोई भी व्यक्ति विशेष आपके सम्मुख संबंधों के साथ में संशय परोस रहा है, उससे कैसे दूर रहा जा सकता है, इस एक बात पर आप गौर करने का प्रयास ज़रूर करने वाले हों। और साथ ही साथ में आप ये भी देखिएगा कि इसी समय अंतराल में जो आपकी वाणी का प्रभाव है वो रिएक्टिव नहीं होने पाए। आप निन्यानवे प्रतिशत तक किसी भी कार्य को पूर्ण कर चुके, अब फ्रस्ट्रेशन आई और हम वो कह गए जो मन के भीतर ही नहीं था, न जाने ये बात कहां से निकल कर आई। वो सिर्फ और सिर्फ एक गुस्से का आवरण था, वो एक मन के भीतर की झुंझलाहट थी जो शब्दों के माध्यम से हमारी टोन के साथ में निकल कर आई, और जो कार्य पूर्णतया हो चुके थे वहीं पर एक गैप आता चला गया। ये एक पोजीशन कई बार डिस्टर्ब भी करने वाली हो जाती है। इस एक बात से आप यहां स्वयं को आप संभालने का प्रयास भी करते चले जाइएगा। हालांकि जो रुपया पैसा लंबे समय से अटका हुआ था, किसी भी व्यक्ति विशेष के साथ में सख्त लहजे में जो बातचीत करनी होती है उसके साथ में भी आप थोड़ा सा बचने का प्रयास कीजिएगा। यानी कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा आप खुद को मोल्ड करके चलने का प्रयास करने वाले हों। फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच को ज़रूर अपनाएं। और वहीं पर राहु की जो स्थिति यहाँ ऋण भाव के साथ में जुड़ी हुई है, व्यक्ति कई बार जो भी ऋण आदि उसके साथ होते हैं उसको इग्नोर करता चला जाता है। यानी जो भी पोजीशन है उसके साथ कई बार ये शब्द निकल कर आते हैं कि चलता है, देख लेंगे, अभी जो व्यवस्था है उसके साथ में चलते हैं। ऐसे प्रभाव से स्वयं को बचाने का प्रयास कीजिएगा। और साथ ही साथ में आप इस एक बात को भी नोट करके चलते चले जाइएगा कि यहीं पर वो एक स्थिति सम्यक तौर पर सामने निकल कर आती है कि शत्रु भी यहां आप पर हावी नहीं है, परंतु आप भी उन पर हावी होने का प्रयास बिल्कुल भी नहीं करें। जो बातें बहुत पीछे छूट चुकी आज उन्हें पुनः सम्मुख लेकर आना ठीक नहीं। आप किसी प्रमोशन के साथ में चलने वाले हुए और मन के भीतर ये बात आ गई कि नहीं, अब तो लोगों को जवाब देने की आवश्यकता है, जो लोग विद्रोह में थे अब उनको बताएंगे हम कि कामकाज कैसे होता है। ऐसी स्थितियों से आप संभलिएगा। और वहीं यह निवेदन आपसे हम करेंगे कि नर्व्स को रिलेट करते हुए इश्यूज से मेजर बेसिस के ऊपर आप खुद को सावधान रखने का प्रयास ज़रूर करने वाले हों। बैक पेन की प्रॉब्लम हो गई, नर्व्स को लेकर इश्यूज के साथ ही साथ में जो भी परेशानियां यहाँ पर घुटनों के साथ में जुड़ी होती है उससे भी संभलने की आपको पूर्णतया ज़रूरत रहने वाली होगी। स्टमक को रिलेट करते हुए इश्यूज भी पुनः उजागर होते हैं तो वहां से भी आप संभलने का प्रयास करें। वहीं जो केतु की पोजीशंस यहाँ चतुर्थ भावस्थ आधार के साथ में बनी रहने वाली होगी, आपको मोह जनित भय दे सकती है। पुनः अगर आप अपनी नेटिव के साथ में जुड़ना चाहते हैं, बहुत ज्यादा कंक्रीट प्लानिंग आपके साथ में हो, तब ही उस और निर्णय में जाने का प्रयास कीजिएगा। ये करबद्ध निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे। दूसरे आधार पर आप इस बात पर भी गौर करें कि केतु की इन स्थितियों के साथ में जो नेटिव प्लेस के साथ में आसक्ति बढ़ रही है, वहां किसी भी निवेश की संभावना को आप भूमि संबंधित आधार के साथ में देख रहे हैं, वहां बढ़ने का प्रयास कर सकते हैं। शुक्र के राशि स्थान में केतु, केतु मंगलवत फल करने वाले, और ऐसे कॉम्बिनेशन के साथ में व्यक्ति को यह लगता है कि सुविधा जनित सुखों को लगातार जीवन के भीतर बढ़ाना चाहिए, ये भी खरीद लिया जाए, वो हासिल कर लिया जाए, वहां बढ़ा जाए, और रुपए पैसे का क्या, लोन की व्यवस्थाएं हैं, लोगों से यहां पर जो संबंध बनाए हैं मदद ली जा सकती है। ऐसे गणनाओं से पूर्णतया स्वयं को दूर रखना आपके लिए बेहद जरूरी रहने वाला होगा। ये निवेदन आपसे हम करेंगे। सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में बेहतरी आपके सम्मुख निकलकर आने वाली हो सकती है। आप ये भी देखें यहां पर कि जो केतु की स्थितियां हैं वो आपके कार्य क्षेत्र में आपको नाम दे सकती है, बशर्ते कि आप वहां ठहराव की पूरी ही गतिविधियां अपने साथ में लेकर चलने वाले जरूर रहें। कहीं पर भी आप यहां बहुत ज्यादा तीव्रगामी आधार को अपने साथ अपनाने से बचते चले जाइएगा। और यह भी याद रखना आवश्यक है कि कोई भी परिवर्तन मिलता है उसकी स्वीकारोक्ति अपने साथ में रखिएगा। एक ऑर्गेनाइजेशन से आपको चेंज का ऑफर आया है, जिस एग्जिस्टिंग ऑर्गेनाइजेशन में उसमें कहा जाता है क्यों जा रहे हो, क्या करोगे, यहीं पर पैकेज को दे देंगे, यहीं पर आपका मन माफिक स्थान हम दे चुके होंगे। ऐसी स्थितियों से रुकना खुद को मोह जनित भय देने के बराबर होगा, उससे आप संभलिएगा। और वहीं जो शनिदेव का दृष्टि निक्षेपण है आपको निर्णायक मौकों पर कर्म में आलस्य दे सकता है, सबकॉन्शियस अप्रोच वहां से फियर में आ सकती है, उससे आप पूर्णतया खुद को संभालने का प्रयास जरूर करने वाले हों। ये एक निवेदन आपसे हम करेंगे। और साथ ही साथ में विदेश संबंधी गतिविधियों में जो वृद्धि निकल कर आ रही है वहां पर भी इग्नोरेंस की अप्रोच को आप अपनाने से बचें। जिस भी कामकाज के साथ में आपको मालूम है कि आपकी प्रेजेंस की रिक्वायरमेंट रहेगी, किसी और व्यक्ति विशेष को वहां भेजना और अपनी प्रेजेंस को दूर रखना उस कार्य के अंदर दुविधाओं को लेकर आ सकता है। ऐसी स्थितियों से भी आप संभलने का पूरा पूरा प्रयास करते चले जाइएगा। तो ये था राहु और केतु का होने वाला परिवर्तन जो 12 अप्रैल 2022 से प्रभावी रहेगा। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।